दो दिन बाद हुआ कुछ ऐसा कुछ मस खरे वहाँ पे आया रो रो कर बोले हजरत से साथी मेरा मर गया हाई आप तो है महभूब खुदा के दीजिये करमत कोई दिखा या कोई तरकी भी कर दे बाबा मुर्दा वो जिन्दा हो जाए सुनकर उनकी इन बातों को हजरत लगे उने समझाए मरने वाला अगर मरा है तो जाकर उसको दपनाए मरने और जिलाने वाली चाते खुदा की हे बस हाई उसके अलाबा हजरत इशा कुछ मुर्दों को यहां जिलाए उसके अलाबा हजरत इशा वो मस्खरे बाते सुनकर लोट गए मोह को लटकाई बाहर या कर खूब हसे वो उनकी हसी मिल जुल के उड़ाई फिर एक भोंडा सा मन सूबा उन लोगोंने बिल के बनाए एक जिंदे को मुर्दा बना कर पास उनके ले जाया जहाँ और नमाज जना जाँ उनसे चाहे जैसे वो पढ़वाई जब वो नमाज जनाज पढ़ा दें खाट से वो मुर्दा उठ जाए फिर उनकी हम हसी उड़ाए इतनी के बस रहा न जाए जाने छुडा कर वो भी भागे सर में से अपने मुह को चुपाई जाने छुडा कर वो भी भागे ये मन सूबावना के जालिम खाट पे एक मैय अत ले आए और बोले हजरत से आकर एक जनाजा हम है लहाँ ससक ससक के बोले सारे पहरे खुद हजरत आजा इतनी गुजारिस है के उसकी आप नमाज जनाजा पढ़ाए हजरत ने उनको समझाया और किसी से जा पढ़वाए मुझसे बेटर और यहाँ है मुझ में क्या खुबी है हाई उन सबने परिवात न मानी दुरोरों के बोजिद पे आए अलाह का जव दिया वास्ता आप जनाजा दिया पढ़ाए अलाह का जव दिया वास्ता बाबा बाद नमाजे आखिर उसको लगे मस्कर जब के उठाए उठ नहीं पाया बना जो मुर्दा तब वो सारे होसे में आए लाखे जिजोडा लाखे उठाए लेकिन वो न अंग हिलाए कफन खोल के देखा जिस दम करने लगे बुहाई हाई जिन्दा था ये मर गया कैसे उनकी समझ में कुछ न आया थिर वो रोई ससक ससक कर हजरत से फर्याद लगाई बोले हजरत माफी दे दू इसको जिन्दा कर दू हाई बोले हजरत अब ले जाओ तो इसको जाके दफनाई बोले हजरत अब ले जाओ